दोस्तों ये है एरो की Splendor Plus i3s BS6 हीरो ने Splendor Plus में Mobile Charging की सुबदा दे दी है जो की एक नया Features है इस Bike में हीरो Splendor Plus में 5 Variant आते हैं 9 Color का Option दिया है और ये है Black Base Silver Color तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके Price, Features और Mileage के बारे में तो सबसे पहले हम इसके Front से Start करते हैं तो यहाँ पर आपको Black Glossy Finish में वाजर मिल जाता है जिसके उपर Hero Splendor Plus का Sticker दिया है और साइड में आपको Grabics गी पटी भी मिल जाती है और यहाँ पर आपको Indigator मिल जाते हैं बल्ब वाले और यहाँ पर आपको Halogen Headlam बिल जाती है नॉर्मल बल्ब के साथ जैसा कि यहाँ से आप इसकी रौशनी को देख सकते हो जो की काफी अच्छी दी गई है और चलते हैं इसकी नीचे की साइड में जाता है इसमें ट्यूलेस्टाइड दिये गए है और सिल्वर कलर के अलोबिल्स मिल जाते है और इसमें टेलिस्कॉपिक हाइड्रॉलिक सॉक एप जोरोर टैप के सस्पेंशन मिल जाते है इसके फ्रंट में तो अब हम बात करें इसकी मीटर कंसोल की तो यहाँ पर आपको वही पुराना बाला मीटर कंसोल मिल जाता है जो कि ऐनालोग टाइप का है और यहाँ पर आपको यह Сबसे अच्छा फीचर्स मिल जाता है इसमें आपको अपने मोबायल को यहां से चार्ज कर सकते हैं और यहां पर आपको Chrome की एंडल वार रोड और यहां पर आपको जो है वही पुराने वाले side mirror मिल जाते हैं और यहां पर आपको low beam, high beam और indicator और horn का switch मिल जाता है इसके दूसरी side में i3S का और self का switch दिया गया है इसको side profile से देखें तो इसकी जो theme है वो silver color की दी गई है और इसके battery panel पर Splendor Plus का 3D में logo और i3S का sticker दिया गया है graphics के साथ में और इसके पीछे की side में 818 का tire size दिया गया है इसमें tulis tire मिल जाते हैं और यहां पर 5 step adjustable hydraulic sock absorber tap के suspension मिल जाते हैं जिसको आप अपने weight और demand के साफ से adjust भी कर सकते हैं और यहां पर 130 mm की drum brake दी गई है इसके rear की side में और इसके seat call के उपर भी आपको graphics की पटी मिल जाती है silver color के साथ इसकी seat की quality की बात करूँ तो यहां पर आपको medium quality की seat मिलती है इसकी जो questioning है वो काफी medium है जबकि splendor plus का जो 100 million edition है उसकी जो quality है वो काफी अच्छी मिल जाती है यहां पर आपको grab handle मिल जाता है वही पुराना वाला और इसकी जो tail lamp है वही आपको पुरानी वाली मिल जाती है साइड में आपको indicator भी मिल जाते हैं बल्व वाले और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहां भी आपको graphics की पटी और same sticker और graphics देखने को मिल जाते हैं और इसके भी जो field tank की capacity है वो 9.8 liter की दी गई है इसके पीछे की side में company fitted black color का sardi guard दिया गया है और यहां पर आपको suspension और adjustable put rest plane के लिए और यहां से आप इसके chance set cover को देख सकते हैं जो की fully metal का दिया गया है जो की fully covered है और इसके engine की side में चलें तो यहां पर आपको इसके engine की उपर hero की branding देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको four speed gearbox मिल जाता है और यहां पर adjustable put rest और इसके नीचे की side stand में side stand और man stand दिये गया है और इसके side stand के ऊपर एक sensor दिया गया है और यहां पर आपको 165 mm की ground clearance मिल जाती है और यहां पर आपको leg guard दिया गया है जो की chrome penis के साथ है और यहां पर power start और program and fi की bedging मिल जाती है इसके engine और power की बात करें तो इसमें 97.2 cc का air cooled forest rock single cylinder osc bs6 fuel injected engine दिया है इसकी maximum power है 8.02 ps की 8000 rpm प अब चलते हैं इसके दूर सी side में तो यहां भी आपको power start और program and fi की bedging मिल जाती है इसके toolbox के उपर और इसके hero की branding यहां भी आपको मिल जाती है इसके engine के उपर और यहां पर kick start का lever और यहां पर आपको adjustable put rest और यहां पर brake pad दिया गया है जो की safety features के साब से बनाय गया यहां पर आपको एक catality converter मिल जाता है जिसके उपर एक metal की plate मिल जाते हो यहां पर आपको oxygen sensor और यहां पर spark plug दिया गया है इसके engine के head के उपर और यहां से आप इसके combi braking system को देख सकते हो जैसा कि यह setup यहां पर आपको देखने को मिल जाता है और यहां पर 165 mm की ground clearance दी गई है और यहां पर एक लंबी सी chrome की plate देखने को मिल जाती है इसके exhaust मैं भी आपको कोई भी changes देखने को नहीं मिलेगा अब दोस्तों मैं आपको इसके exhaust का और इसके engine का आपको sound सुना देता हूं तो सब्सक्ते पहले हम bike को start कर लेते हैं तो जैसा कि जो bike है वो start हो चीकिए तो यहां से आप इसके engine का sound note कर सकते हूं तो जैसा कि यहां के आप इसके engine का sound कैसा लग रहा है और आप यहां से जो है इसके exhaust का भी sound सुन सकते हूं तो अब मैं बात करूं इस bike के mileage के बारे में तो इस bike में आपको 65 km पर लीटर का आसानी से mileage मिल जाता है लोकल में और आप इस bike को city या highway पर economy zone में 40-50 की speed में तो यह bike आपको 70-75 km का आसानी से mileage दे देती है अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसकी on road कीमत की तो इस splendor plus के i3s model की on road कीमत है 83,050 रुपे यह on road कीमत मैंने आपको बताई है सान्यो शोर हीरो मद्यम ग्राम कॉलकता सोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के description box में मिल जाएगी other state वाले बिल्कुल भी tension नाल हैं आप अपनी city का नाम comment कर देना मैं आपको आपकी city का hero splendor plus का on road price reply करके बता दूँगा यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को जासे आदर like करें comment करें share करें चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को subscribe जरूर कर देना thank you दोस्तो